नमस्कार दोस्तों, Bajrang news point YouTube channel में आपका स्वागत है। मौसम विभाग की जानकारी सबसे पहले प्राप्त करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। मानसून 2024 को लेकर आईएमडी एवं स्काईमेट की तरफ से अभी-अभी नया अपडेट जारी किया गया है। मानसून 2024 इस साल भारत में कब आएगा, कौन से राज्य में मानसून कब पहुंचेगा, कहां पर कितनी बारिश होगी, इसको लेकर जो है भारतीय मौसम विभाग एवं स्काईमेट की तरफ से आज नया जो रिपोर्ट है वो पेश किया गया है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत में इस साल का मानसून कैसा रहेगा और कौन से राज्य में कितनी बारिश होगी, कहां पर सूखे के हालात हो सकते हैं। तो मानसून 2024 की पूरी जानकारी सबसे पहले प्राप्त करने के लिए आप इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इस बार मानसून में अच्छी होगी बारिश, लेकिन इन राज्यों में वर्षा होगी कम, सूखे के हो सकते हैं हालात। मानसून को लेकर स्काईमेट की नई रिपोर्ट आई सामने। इस वर्ष मानसून सामान्य रहेगा, इसलिए मानसून में वर्षा अच्छी होगी। यह किसानों के लिए अच्छी खबर हो सकती है, लेकिन कुछ राज्य ऐसे हैं जहां पर कम वर्षा की संभावना है। कई जिलों में सूखे के हालात हो सकते हैं। बिहार, झारखंड, ओडिशा, पश्चिमी बंगाल में वर्षा कम होने की संभावना है। स्काईमेट ने मानसून का यह पूर्वानुमान जारी किया है, जिसमें इस बार जून से सितंबर के बीच चार माह मानसून के दौरान सामान्य से 102% वर्षा होने की संभावना है। इस वर्ष मानसून सामान्य रहेगा, इसलिए मानसून में वर्षा अच्छी होगी। यह किसानों के लिए अच्छी खबर हो सकती है, लेकिन कुछ राज्यों में सूखे के हालात भी हो सकते हैं। स्काईमेट ने मानसून का यह पूर्वानुमान जारी किया, जिसमें कहा गया है कि इस बार जून से सितंबर के बीच मानसून में सामान्य से 102% तक जो बारिश है वह होगी। लो नीनो हो रहा मजबूत। स्काईमेट के प्रबंधक निर्देशक जतिन सिंह ने बताया कि अल नीनो कमजोर हो रहा है और लो नीनो मजबूत हो रहा है, इसलिए इस वर्ष मानसून सामान्य रहने और 2% अधिक बारिश होने की संभावना है। दक्षिण पश्चिमी और उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में अच्छी वर्षा होगी। यानी किसान भाइयों, जब मानसून के ऊपर अल नीनो का प्रभाव पड़ता है तो मानसून कमज़ोर होता है और बारिश कम होती है, सूखे के हालात होते हैं। लेकिन इस बार 2024 का जो मानसून है उस पर अल नीनो का प्रभाव नहीं पड़ेगा, उस मानसून पर ला नीना का प्रभाव पड़ेगा, जो कि मानसून में अच्छी बारिश का संकेत होता है। स्काईमेट की रिपोर्ट की माने तो महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश के प्रमुख मानसून वर्षा आधारित क्षेत्र में पर्याप्त वर्षा होने की संभावना है। जुलाई व अगस्त में जिस वक्त मानसून चरम पर होता है, उस दौरान बिहार, झारखंड, ओडिशा व पश्चिम बंगाल में कई जगह पर कम बारिश होने की संभावना है। उत्तर पूर्वी राज्यों में मानसून के शुरुआती आधे सीजन में मानसून कमजोर रहने की संभावना है। यानी उत्तर पूर्वी भारत में जो है जब मानसून की शुरुआत होगी तो उस वक्त जो है मानसून कुछ जगहों पर कमज़ोर रह सकता है। स्काईमेट के विशेषज्ञ महेश पलावत ने बताया कि लो नीनो मजबूत होने से पूर्वी प्रशांत महासागर क्षेत्र में तापमान कम और पश्चिमी प्रशांत महासागर क्षेत्र में तापमान अधिक होता है। ऐसी स्थिति में भारत में मानसून में अच्छी बारिश होती है।
इसलिए इस वर्ष मानसून सामान्य रहने का पूर्वानुमान लगाया गया है। पिछले वर्ष लो नीनो के कारण वर्षा सामान्य से छः प्रतिशत कम हुई थी। मानसून के दौरान चार महीने में देश में आठ सौ अड़सठ मिलीमीटर वर्षा होती है। इस वर्ष आठ सौ छियासी मिलीमीटर वर्षा होने की संभावना है। जून के महीने में सामान्य से पाँच प्रतिशत कम पिचानवे प्रतिशत वर्षा होने का अनुमान है। जुलाई में सामान्य से एक सौ पाँच प्रतिशत, अगस्त में अट्ठानवे प्रतिशत और सितंबर में 110 प्रतिशत वर्षा होने की संभावना इस बार मानसून के दौरान लगाई गई है। स्काईमेट की रिपोर्ट की माने तो इस साल का जो मानसून है वो देश के कई राज्यों में जमकर बारिश देने वाला है, लेकिन राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र के कुछ ऐसे ज़िले हैं जहाँ पे थोड़ा सूखे की जो चपेट है वो आ सकती है। मानसून आमतौर पर एक जून के आसपास केरल के रास्ते आता है। चार महीने की बारिश के बाद यानी सितंबर के अंत में राजस्थान के रास्ते मानसून की वापसी होती है। हालाँकि आईएमडी ने इस साल के लिए मानसून की भविष्यवाणी जारी की है। राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, उत्तराखंड, गोवा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, पाडुचेरी, दादर एवं नागर हवेली, दमन एवं दीव और लक्षद्वीप, इन राज्यों के अंदर इस बार मानसून की अच्छी खासी बारिश होगी। हालाँकि कुछ एक ज़िले ऐसे हो सकते हैं जहाँ पे कम बारिश होगी, लेकिन ज़्यादातर जो इलाके हैं इन राज्यों के अंदर वहाँ पे मानसून के सीज़न की बारिश जो है वो अच्छी होने की संभावना है। चार राज्यों में कम बारिश की आशंका है। जी हाँ दोस्तों, चार राज्य ऐसे हैं जहाँ पर सामान्य से कुछ कम बारिश हो सकती है, जिनमें बिहार, झारखंड, ओडिशा और पश्चिम बंगाल है, जिनमें जुलाई और अगस्त के दौरान सामान्य से कम बारिश हो सकती है, लेकिन अगस्त के बाद अच्छी बारिश होगी। आठ राज्यों में सामान्य से कम बारिश की संभावना असम, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा और सिक्किम में जून और जुलाई के दौरान सामान्य से कुछ कम बारिश हो सकती है। मानसून सीजन में एवरेज बारिश आठ सौ अड़सठ मिलीमीटर होती है। एजेंसी के मुताबिक जून से सितंबर तक चलने वाले चार महीने के मानसून सीजन के लिए लॉन्ग पीरियड एवरेज यानी पूरे समय का जो एवरेज है वो आठ सौ अड़सठ मिलीमीटर बारिश का है। यानी मानसून सीजन में कुल इतनी बारिश होनी चाहिए। स्काईमेट के एमडी जतिन सिंह ने कहा कि मानसून की शुरुआत में अल नीनो की वजह से बारिश कम हो सकती है, लेकिन धीरे धीरे यह प्रभाव कम होगा और मानसून सीजन में अच्छी बारिश होना शुरू हो जाएगी। केंद्र सरकार के अर्थ साइंस मंत्रालय ने देश में सामान्य बारिश के लॉन्ग पीरियड एवरेज को साल 2022 में अपडेट किया। इसके अनुसार सतासी सेंटीमीटर बारिश को सामान्य माना जाता है। 2018 में यह अट्ठासी सेंटीमीटर था। एलपीए में चार फीसदी घट बढ़ को सामान्य माना जाता है। देश में साल भर में होने वाली कुल बारिश का सत्तर फीसदी पानी मानसून के दौरान ही बरसता है। देश में सत्तर प्रतिशत से ज़्यादा अस्सी प्रतिशत किसान फसलों की सिंचाई के लिए बारिश पर निर्भर हैं, यानी मानसून के अच्छे या खराब रहने से पैदावार पर सीधा असर पड़ता है।
अगर मानसून ख़राब हो तो फसल कम पैदा होती है और अगर मानसून अच्छा रहता है तो फसल ज़्यादा होती है और देश की जो तरक्की है वो भी बहुत ज़्यादा होती है। तो ऐसे में मानसून का जो सीज़न है वो बहुत अच्छा रहना ज़रूरी होता है। भारतीय अर्थव्यवस्था में एग्रीकल्चर सेक्टर की हिस्सेदारी करीब 20 प्रतिशत की है। वहीं देश की आधी आबादी को कृषि क्षेत्र ही रोजगार देता है। अच्छी बारिश का मतलब है कि खेती से जुड़ी आबादी को फेस्टिव सीजन से पहले अच्छी आमदनी हो सकती है। इससे उनकी खर्च की करने की क्षमता बढ़ती है, जो इकोनॉमी को मजबूती प्रदान करती है। अल नीनो एक जलवायु पैटर्न है। इसमें समुद्र का तापमान तीन से चार डिग्री तक बढ़ जाता है। इसका प्रभाव दस साल में दो बार होता है। इसके प्रभाव से ज़्यादा बारिश वाले क्षेत्र कम और कम बारिश वाले क्षेत्र में ज़्यादा बारिश होती है। भारत में अल नीनो के कारण मानसून अक्सर कमज़ोर होता है, जिससे सूखे की स्थिति बन जाती है। मध्य प्रदेश में अगले सात दिन यानी चौदह अप्रैल तक आंधी और बारिश का दौर जारी रहेगा। बुधवार को बयालीस जिलों में बारिश और चार जिलों में ओले गिरने का अनुमान है। छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट, मंडला, डिंडोरी में सिस्टम ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहेगा। कई जगहों पर 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज आंधी के साथ बारिश हो सकती है। तो इस बार जो मानसून का सीजन है वो मौसम विभाग के मुताबिक अच्छा रहने की संभावना है और देश के ज़्यादातर राज्यों में अच्छी खासी जो बारिश है वो रिकॉर्ड की जा सकती है। तो मानसून और मौसम की जानकारी हम आप तक सबसे पहले पहुँचाते रहते हैं दोस्तों। तो आपका अपना चैनल है, आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। आप कौन से राज्य से हैं, अपने राज्य और अपने ज़िले का नाम लिख के कमेंट करें ताकि आपके राज्य और आपके ज़िले के मानसून की जो जानकारी है वो हम आप तक सबसे पहले पहुंचा सकें। वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी आप ज़रूर कर दें। धन्यवाद।